Hey guys, welcome to Twin Turbo. वैसे तो इंडिया के अंदर काफ़ी सारे कार मेकर्स हैं, जिनमें से कुछ कंपनीज बढ़िया परफॉर्म करती हैं और कुछ कंपनीज की हालत थोड़ी ख़राब है। इसी सब के बीच सामने निकल के आती है टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स के बारे में तो आप सब अच्छे से जानते ही होंगे। इन्होंने पिछले महीने ही यानी कि सितंबर 2024 के अंदर अपनी 69,694 यूनिट्स को सेल करा है, जो कि एक कार मेकर के लिए काफ़ी ज़्यादा डिसेंट नंबर है। वहीं अगर हम टाइम में थोड़ा पीछे चलें तो 1945 में टाटा मोटर्स को बनाया गया था। इनिशियली टाटा मोटर्स ने कमर्शियल व्हीकल्स बनाए। 1954 के अंदर टाटा ग्रुप और मर्सिडीज बेंज ने एक जॉइंट वेंचर बना के कमर्शियल मार्केट के अंदर काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स को लॉन्च करा और इस सेगमेंट में काफ़ी ज़्यादा सक्सेस हासिल करी। 1991 आते आते मार्केट के अंदर पैसेंजर व्हीकल्स की डिमांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ने लगी थी। इस अपॉर्चुनिटी को देखते हुए टाटा मोटर्स ने अपनी टाटा सिएरा को मार्केट में उतारा और ये गाड़ी उस टाइम की काफ़ी ज़्यादा लग्जरी और प्रीमियम गाड़ियों में से एक हुआ करती थी। उस टाइम टाटा सिएरा के अंदर 2000 सीसी का इंजन लाया गया था और इस गाड़ी का टॉप मॉडल लगभग फाइव लाख सिक्सटी थ्री थाउजेंड के प्राइस पे आता था। इस प्राइस को अगर हम 2024 के हिसाब से इन्फ्लेशन एडजस्ट करके देखें तो ये अमाउंट लगभग 20 से 22 लाख रुपए हो जाती है। सिएरा के बाद टाटा मोटर्स ने अपनी एस्टेट को लॉन्च करा और धीरे-धीरे करके काफ़ी सारे सक्सेसफुल कार्स को लॉन्च करा और उनमें से कई सारी कार्स आज के टाइम में डिसकंटिन्यू हो चुकी हैं। लेकिन टाटा मोटर्स का पीक टाइम तब था जब इन्होंने जैगवार लैंड रोवर यानी कि जेएलआर को जून 2008 में एक्वायर कर लिया। जेएलआर को एक्वायर करने के बाद टाटा मोटर्स ने इनकी टेक्नोलॉजी और प्लेटफॉर्म्स को यूज़ करके हैरियर और सफारी जैसी ज़बरदस्त कार्स को लॉन्च करा, जिनको कस्टमर्स ने काफ़ी ज़्यादा पसंद किया। आज के टाइम में देखें तो 2024 के अंदर टाटा मोटर्स 50 बिलियन डॉलर्स की वैल्यूएशन होल्ड करती है, जिससे हम ये अंदाज़ा अच्छे से लगा सकते हैं कि टाटा मोटर्स की मार्केट के अंदर पावर और ब्रांड वैल्यू कितनी ज़्यादा है। पिछले कुछ महीनों में ही हमें टाटा मोटर्स की तरफ से काफ़ी सारे बढ़िया प्रोडक्ट्स देखने के लिए मिले हैं, जैसे कि Tata Altroz Racer, Tata Punch CNG, Tata Nexon CNG या फिर टाटा कर्व, जो कि एक mid size coupe style SUV है, जिसमें हमें पेट्रोल, डीजल और ईवी तीनों ऑप्शन दिए गए हैं। आने वाले टाइम में भी हमें टाटा की तरफ से काफ़ी सारी बढ़िया बढ़िया कार्स देखने के लिए मिलेंगी, इसलिए इस वीडियो के अंदर मैं आप सबको सात ऐसे ही अपकमिंग टाटा कार्स के बारे में बताने वाला हूं। सो बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ जाते हैं नंबर वन कार की तरफ। नंबर वन पे है Tata Punch facelift. Punch facelift को कई बार टेस्टिंग करते हुए स्पाई शॉट करा गया है और ये गाड़ी बिल्कुल फ्रेश एक्सटीरियर के साथ में आएगी, जिसमें इस गाड़ी का एक्सटीरियर डिजाइन पंच ईवी से इंस्पायर्ड रहेगा, जिसमें हमें फ्रंट के अंदर कनेक्टिंग डीआरएल्स।
नई एलईडी हेडलाइट्स, नए डिज़ाइन के साथ एलॉय व्हील और रियर में कनेक्टिंग टेल लाइट दी जाएगी। इंटीरियर में भी काफ़ी सारे अपडेट्स पंच के अंदर रहेंगे। गाड़ी में हमें नया two spoke steering wheel offer करा जाएगा इल्यूमिनेटेड लोगों के साथ में। डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर रहने वाला है। 10.25 इंचेस की इंफोटेनमेंट रहेगी, wireless Android Auto, Apple CarPlay के साथ में, touch base AC control, automatic climate control, wireless charger और सनरूफ जैसे काफ़ी सारे नए फीचर्स पंच फेसलिफ्ट में ऐड करे जाएंगे। हालांकि इस गाड़ी के इंजन्स को कंटिन्यू करा जाएगा, यानी कि 1.2 लीटर naturally aspirated petrol engine जो कि 85 bhp की पावर और 113 न्यूटन मीटर का टॉर्क डिलीवर करता है। इस इंजन के साथ 5 स्पीड मैनुअल और AMT gearbox रहने वाला है। साथ ही में पंच के अंदर हमें कंपनी की तरफ से सीएनजी भी ऑफर करी जाती है। पंच फेसलिफ्ट का प्राइस हमें 6 लाख से लेके 11 लैक्स तक का देखने के लिए मिल सकता है और ये गाड़ी कॉम्पीट करने वाली है Hyundai Exter, Citroen C3 और फ्रॉन्क्स जैसी कार्स से। नंबर 2 और नंबर 3 पे है टाटा हैरियर और सफारी का पेट्रोल वेरिएंट। हैरियर और सफारी के पेट्रोल वेरिएंट को कई बार रोड टेस्टिंग करते हुए देखा गया है और इन दोनों कार्स के अंदर हमें नया 1.5 litre 4 cylinder TGDI turbo petrol engine offer करा जाएगा, जो कि 170 PS की पावर और 280 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क डिलीवर करेगा। ये वही इंजन है जिसको 2023 के ऑटो एक्सपो के अंदर भी दिखाया गया था। इस इंजन के साथ हमें 6 स्पीड मैनुअल और 7 स्पीड डीसीटी गियरबॉक्स देखने के लिए मिल सकता है। साथ ही में हैरियर और सफारी पेट्रोल के अंदर हमें नए कलर ऑप्शंस के साथ रियर में TGDI की बैजिंग भी देखने के लिए मिल सकती है। बाकी इन दोनों गाड़ियों का एक्सटीरियर और इंटीरियर पूरी तरह से सेम रहने वाला है, जैसा कि अभी हमें देखने के लिए मिल जाता है। प्राइस के मामले में हैरियर और सफारी पेट्रोल हमें डीजल से 1 से 1.5 लाख तक सस्ती देखने के लिए मिल सकती है। वहीं ये दोनों कार्स कॉम्पीट करने वाली है MG Hector petrol, XUV 700 petrol और Hyundai Alcazar turbo petrol जैसी कार्स से। नंबर 4 पे है टाटा कर्व CNG। Nexon CNG को हाल फिलहाल में ही लॉन्च करा गया है और कर्व के अंदर भी हमें नेक्सॉन वाला 1.2 litre Revotron turbo petrol engine और सीएनजी का कॉम्बिनेशन देखने के लिए मिल सकता है। कर्व सीएनजी हमें लगभग 99 bhp की पावर और 170 न्यूटन मीटर का टॉर्क आउटपुट देगी। साथ ही में इसके अंदर 6 स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स आएगा। कर्व सीएनजी के अंदर आईसीएनजी टेक्नोलॉजी रहने वाली है, जिसमें पेट्रोल और सीएनजी पे ऑटोमेटिक स्विचिंग के साथ हम डायरेक्ट सीएनजी पे इंजन स्टार्ट भी कर पाएंगे। रियर के अंदर आईसीएनजी की बैजिंग रहेगी और कुछ नए कलर ऑप्शंस हमें देखने के लिए मिल सकते हैं। बाकी सब टाटा कर्व के अंदर सेम ही रहने वाला है। इस गाड़ी का प्राइस हमें टेन लाख फिफ्टी थाउजेंड से लेके फिफ्टीन लैक्स तक का देखने के लिए मिल सकता है और कर्व सीएनजी इंडियन मार्केट में कॉम्पीट करेगी ग्रैंड विटारा सीएनजी और Toyota Urban Cruiser Hyryder CNG से। नंबर 5 पे है टाटा सिएरा। टाटा सिएरा को 2023 के ऑटो एक्सपो में शोकेस करा गया था और ये गाड़ी सिग्मा ईवी आर्किटेक्चर के ऊपर बनाई गई है।
Design wise Sierra Defender से काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर्ड है और इस गाड़ी का डिज़ाइन ओल्ड सियरा के काफ़ी सारे एलिमेंट्स को कैरी करता है। इंटीरियर वाइज ये गाड़ी काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम रहेगी, जिसके अंदर हमें फाइव सीटर के साथ फोर सीटर लाउंज का ऑप्शन दिया जाएगा। गाड़ी के अंदर हमें डुअल डिजिटल डिस्प्ले दी जाएगी इंफोटेनमेंट और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के लिए panoramic sunroof, connected car technology, advance driver assistant system और भी कई सारे लेटेस्ट और प्रीमियम फीचर्स टाटा सियरा के अंदर रहने वाले हैं। ये गाड़ी हमें ईवी और पेट्रोल दोनों में देखने के लिए मिल सकती है, जिसमें कि पेट्रोल में हमें 1.5 litre four cylinder TGDI turbo petrol engine दिया जाएगा और ईवी के अंदर एक्सपेक्टेड है कि 60 से 70 किलोवाट आवर तक का एक बैटरी पैक रहेगा, जो कि एक सिंगल फुल चार्ज के अंदर हमें 500 किलोमीटर्स तक की रेंज दे देगा। टाटा सियारा के अंदर ऑल व्हील ड्राइव भी रहने वाला है। वहीं इस गाड़ी का प्राइस हमें 25 लैक्स के आसपास का देखने के लिए मिल सकता है। नंबर सिक्स पे है Tata Harrier EV. Harrier EV को जेन टू ईवी आर्किटेक्चर के ऊपर बनाया जाएगा। इस गाड़ी का ओवरऑल डिज़ाइन तो हैरियर से ही इंस्पायर्ड रहेगा, हालांकि ये गाड़ी ईवी ओरिएंटेड रहने वाली है। फ्रंट के अंदर हमें कर्व से इंस्पायर्ड ग्रिल देखने के लिए मिल जाएगी, नए एलॉय व्हील्स रहेंगे और भी कई सारे कॉस्मेटिक अपडेट्स हैरियर ईवी के अंदर रहने वाले हैं। इस गाड़ी का इंटीरियर डीजल हैरियर से 90 परसेंट तक सिमिलर ही रहने वाला है, जिसके अंदर हमें नए कलर के साथ नए डिज़ाइन की अपॉल्स्ट्री देखने के लिए मिल जाएगी। सभी लेटेस्ट फीचर्स हैरियर ईवी के अंदर रहेंगे। इस गाड़ी के साथ हमें जो बैटरी पैक ऑफर करा जाएगा उसकी स्पेसिफिकेशंस तो अभी अननोन है, लेकिन वो एक डुअल मोटर सेटअप के साथ में आएगा, जो कि एक फुल चार्ज के साथ हमें 500 किलोमीटर्स तक की रेंज ऑफर करेगा। हैरियर ईवी के अंदर ऑल व्हील ड्राइव भी रहने वाला है और इस गाड़ी का प्राइस हमें 24 लाख से लेके 28 लाख तक का देखने के लिए मिल सकता है। Tata Harrier EV Indian market में कंपटीशन रखेगी XUV 700 EV से। आगे बढ़ जाते हैं नंबर सेवन कार की तरफ। नंबर सेवन पे है Tata Safari EV. Safari EV को टाटा के लेटेस्ट एक्टी डॉट ईवी प्लेटफॉर्म के ऊपर बनाया जाएगा। इस गाड़ी के अंदर हमें ईवी ओरिएंटेड ग्रिल देखने के लिए मिल जाएगी, नए डिजाइन के साथ बम्पर्स रहेंगे, नए एलॉय व्हील रहेंगे और भी काफ़ी सारे कॉस्मेटिक अपडेट्स सफारी ईवी के अंदर करे जाएंगे। इंटीरियर वाइज ये गाड़ी लगभग सेम ही रहने वाली है डीजल सफारी जैसी, जिसके अंदर हमें नई थीम देखने के लिए मिल जाएगी। फोर स्पोक स्टीयरिंग व्हील रहेगा इल्यूमिनेटेड लोगों के साथ में, डिजिटल क्लस्टर 10.25 इंचेस की इंफोटेनमेंट, पैनोरामिक सनरूफ और जो इसका बैटरी पैक रहने वाला है उसकी स्पेसिफिकेशंस भी अभी अननोन है, लेकिन ये गाड़ी भी डुअल मोटर सेटअप के साथ में आएगी, यानी कि इसके अंदर भी ऑल व्हील ड्राइव रहने वाला है। सिंगल फुल चार्ज के अंदर ये 500 किलोमीटर्स तक की रेंज दे देगी। वहीं टाटा सफारी ईवी का प्राइस हमें 32 लैक्स तक का देखने के लिए मिल सकता है। तो गाइज यही थी टाटा मोटर्स की अपकमिंग कार्स और इनकी हिस्ट्री के ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो। अगर आप लोग चाहो मैं किसी पर्टिकुलर कार या फिर टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाऊं तो आप लोग कमेंट में लिख के मुझे बता सकते हैं। और अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं कराया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो के अंदर।